Hello everyone, myself Srinjoy and I welcome you all to this channel NoteBook. तो आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर वन का थर्ड यूनिट। थर्ड यूनिट क्या है? थर्ड यूनिट है Values and Datatypes. उसके पहले एक बार देख लेते हैं हम पहले यूनिट में क्या पढ़े थे। पहले यूनिट में हम पढ़े थे कि आ, थोड़ा elementary concept of objects and classes, थोड़ा क्लास पढ़े, ऑब्जेक्ट्स पढ़े, इंस्टेंशिएशन पढ़े, ये सिंटैक्स पढ़े और ये तीन टर्म्स का एक्सप्लेनेशन हम बहुत अच्छे से समझे, ठीक है। तो ऊप्स का बेसिक आइडिया तो इधर से हो ही गया, फिर से हमारा ऊप्स आएगा, ऊप्स आएगा तुम्हारा चैप्टर सिक्स में फिर से ऊप्स आएगा, तब हम और डिटेल्स में पढ़ेंगे। उसके पहले आज हम पढ़ेंगे Values and Datatypes. हम डेटा टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे और बाकी जो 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 चीज़ है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला टॉपिक क्या है? पहला टॉपिक इधर लिखा है टोकन, ठीक है। तो टोकन क्या है, पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। टोकन इधर लिखा है each statement in programming is formed by using different word called token, ठीक है। तो टोकन बेसिकली कुछ भी नहीं है। टोकन हम जो लाइंस कोड में लिखते हैं ना, कोड में हमारा जो लाइंस लिखते हैं वो कंपाइलर में एक मीनिंग प्रोवाइड करता है, लाइक कंपाइलर वो अंडरस्टैंड कर पाता है। तो बेसिकली जो जो लाइन हम एक प्रोग्राम में और कोड में लिखते हैं वही लाइंस को हम टोकन कहते हैं, ठीक है। तो ये टोकन्स गया। उसके बाद आता है कैरेक्टर सेट्स, ठीक है। तो कैरेक्टर सेट्स थोड़ा डेफिनेशन से समझने से पहले हम थोड़ा कैरेक्टर सेट का क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि क्या कैरेक्टर सेट्स होता है, उससे ही तुम लोगों को आइडिया आ जाएगा कि ये कैरेक्टर सेट क्या है, ठीक है। तो बेसिकली तीन टाइप, चार टाइप का कैरेक्टर सेट्स है, ठीक है। तो पहला टाइप है लेटर्स। लेटर्स कुछ भी नहीं है, हम जो इंग्लिश में पढ़ते हैं ना लेटर्स, वही लेटर्स है। मतलब टोटल इंग्लिश में कितना लेटर्स होता है, अल्फ़ाबेट्स, अल्फ़ाबेट्स हम बोले तो 26 होता है, पर इधर ना हमारा 26 प्लस 26 होगा। क्यों? क्योंकि एक 26 सेट होगा हमारा कैपिटल लेटर्स का और एक 26 सेट होगा हमारा स्मॉल लेटर्स का, ठीक है। ये एक्चुअली केस सेंसिटिव है हमारा जावा लैंग्वेज। अगर तुम कुछ वेरिएबल का नाम कैपिटल लेटर से देते हो और एक और एक वेरिएबल का नेम देते हो, सेम सेम नेम होगा वेरिएबल का, जस्ट तुम वो अपर केस में होगा, ये लोअर केस में होगा, तो कंपाइलर वो दोनों को डिफरेंटली ट्रीट करेगा because Java is a case sensitive language, ठीक है। तो लेटर्स हमारा टोटल 26 प्लस 26 होता है हमारा जावा में। पहला 26 होगा हमारा कैपिटल लेटर्स का, उसके बाद वाला 26 होगा हमारा स्मॉल लेटर्स का। और इसको हम बहुत अच्छे से समझेंगे जब हमको ये इसका एस्की वैल्यू समझ में आएगा, क्योंकि इन सब का एस्की वैल्यूज डिफरेंट होता है, ठीक है। तो ये गया लेटर्स। उसके बाद है ऑपरेटर्स, ठीक है। क्या लिखा है डेफिनेशन में, these are special signs और symbols used to perform operations in Java, ठीक है।
तो ये भी हम एग्जांपल से समझते हैं, समझ, समझाने में थोड़ा आसानी होगा और तुम लोगों को समझने में भी आसानी होगा। क्या है डिफरेंट ऑपरेटर्स। फर्स्ट आता है एरिथमेटिक ऑपरेटर्स। ये मैथ्स का ही चीज़ है तुम्हारा, प्लस क्या करता है एडिशन, सब माइनस क्या करता है सब्ट्रैक्शन। ये थोड़ा तुम लोगों को याद रखना पड़ेगा। ऐसे स्टार सिंबल में लिखते हैं हम मल्टीप्लाई को जावा में, ठीक है। जो हम मैथ्स में लिखते थे ना क्रॉस दे के मल्टीप्लिकेशन, पर हम जावा में ये स्टार सिंबल दे के लिखते हैं। एक्चुअली ये स्टार सिंबल तुम लोगों का मल्टीप्लिकेशन सिंबलाइज करता है। ये है डिवीजन ऑपरेटर, ठीक है, स्लैश देके हम, सॉरी, हाँ ये है डिवीजन ऑपरेटर। लाइक तुम अगर दो नंबर को डिवाइड करो, ए डिवाइडेड बाई बी करो, जो क्वोशेंट आता है ना वो क्वोशेंट रिटर्न करते हैं ये डिवीजन ऑपरेटर। और इसको हम लास्ट वाले को कहते हैं मॉड्यूलस ऑपरेटर, ठीक है। मॉड्यूलस ऑपरेटर का काम क्या है, बोला ना डिवीजन ऑपरेटर तुम्हारा क्वोशेंट रिटर्न करता है, ये मॉड्यूलस ऑपरेटर तुम्हारा रिमाइंडर रिटर्न करता है, ठीक है। ये मॉड्यूलस ऑपरेटर हमारा बहुत सारे प्रोग्राम में एक्चुअली ज़रूरत होता है, जब हम आ, कुछ नंबर का लास्ट डिजिट एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो तुम लोगों का हमारा कोडिंग सेशन से समझ में आ जाएगा, जो हमारा प्रॉब्लम प्रैक्टिस सेशन होगा उससे तुम लोगों को समझ में आ जाएगा। बट थ्योरी के लिए अभी तक समझ लो कि ये मॉड्यूलस ऑपरेटर तुम लोगों का रिमाइंडर रिटर्न करता है दो नंबर को जब हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये क्या एरिथमेटिक ऑपरेटर। लॉजिकल ऑपरेटर क्या है, and operator, or operator, not operator, ठीक है। And operator true return, and operator basically समझ लो ये दो कंडीशन से डील करता है, ठीक है। मतलब अगर तुम लोगों का दो कंडीशन हो, एक कंडीशन सपोज पकड़ लो ए ग्रेटर देन बी और एक पकड़ लो ए ग्रेटर देन सी, ठीक है, ये दो कंडीशन है। ये ट्रू तभी रिटर्न करेगा जब ये दोनों कंडीशन करेक्ट होगा, मतलब it only returns true when both the conditions are true. एक भी कंडीशन गलत हो गया ना, ये फॉल्स रिटर्न कर देगा। ये है बेसिक आइडिया एंड ऑपरेटर का। और ऑपरेटर क्या है, और ऑपरेटर का काम है ये ट्रू तभी रिटर्न करता है जब either of the two operations are true. Like A greater than B एक कंडीशन है और एक कंडीशन है ए ग्रेटर देन सी। अगर इधर कोई भी एनी वन कंडीशन अगर करेक्ट हो गया इधर, ये ट्रू रिटर्न करेगा। दोनों कंडीशन अगर करेक्ट हो गया फिर भी ये ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक है। ये क्या और ऑपरेटर का मतलब और क्या काम करता है। इसके बाद आता है नॉट ऑपरेटर, ठीक है। नॉट ऑपरेटर मतलब पूरा उल्टा काम करता है, ठीक है। मतलब अगर तुम्हारा एक बुलियन वेरिएबल है ना, बुलियन वेरिएबल में ट्रू स्टोर होता है, अगर तुम ये नॉट ऑपरेटर यूज करोगे ये ट्रू को फॉल्स कर देगा। सिमिलरली वाइस वर्सा, अगर फॉल्स होगा तो ये ट्रू कर देगा। नॉट ऑपरेटर का ये काम है। और ये रिलेशनल ऑपरेटर तो <laughs> ये तो मैथ्स में तुम लोग पढ़े होंगे, Less than symbol, less than equal to, greater than, greater than equal to, double equal to. ये चार तो मैं नहीं समझा रहा हूँ क्योंकि ये तो बहुत ही बेसिक है, तुम लोगों को मैथ्स में आएगा। ग्रेटर देन, लेस देन मतलब तुमका, तुम्हारा टू लेस देन थ्री ऐसा समझो। ये लेस देन इक्वल टू मतलब आइदर इक्वल होगा और तुम लोगों का लेस होगा, ठीक है। ग्रेटर देन क्या है मतलब थ्री ग्रेटर देन टू, और ग्रेटर देन इक्वल टू क्या है, ग्रेटर देन इक्वल टू है कि लाइक आइदर इक्वल होगा और मतलब पहला वाला नंबर ग्रेटर होगा, ठीक है। ये डबल इक्वल टू हम समझते हैं आप, ये डबल इक्वल टू क्या है, ये डबल इक्वल टू का काम ना ये दो नंबर को कंपेयर करता है, ठीक है। मतलब if A equal equal to B, मतलब अगर मतलब ये दो नंबर को बेसिकली तुम लोग समझो, दो नंबर को ये कंपेयर करता है कि ये दोनों इक्वल है कि नहीं, ठीक है। अगर अगर इक्वल है तो, तो हम इफ कंडीशन देके भाई उसके बाद कुछ प्रिंट कर सकते हैं। मतलब प्रोग्राम में आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, पर अभी के लिए समझ लो ये दो नंबर को चेक करता है। और ये एक्सक्लेमेशन के बाद इक्वल टू मतलब ये नॉट इक्वल टू है, ये चेक करता है कि दो नंबर इक्वल नहीं है कि नहीं, ठीक है। मतलब इसका पूरा उल्टा काम करता है, ठीक है, पूरा उल्टा काम करता है ये दोनों, ठीक है। उसके बाद आता है और एक कैरेक्टर सेट जो है डिजिट्स, ठीक है। डिजिट्स, डिजिट्स, डिजिट्स भी बहुत बेसिक है, ये सब क्वेश्चन में भी नहीं आता, बट ये कंसेप्ट के लिए आ, बहुत ज़रूरी है। आ, एक डिजिट्स क्या है, all digits that are used in programming zero to nine, मतलब यही है डिजिट ना। तुम जो जो नंबर तुम्हारे पास है सिंगल डिजिट वही डिजिट्स है, zero one two three four five six seven eight nine. उसके बाद आता है डेलीमीटर्स, ठीक है। डेलीमीटर्स क्या है, these are special characters used in Java program. First में आता है ये ब्रेसेस, ठीक है। ब्रेसेस एक ब्रेसेस का एक्चुअली काम क्या है, ब्रेसेस एक्चुअली एक स्कोप डिफाइन करता है, ठीक है। हम ब्रेसेस बहुत सारी जगह में यूज़ करते हैं, हम फॉर लूप में यूज़ करते हैं ब्रेसेस, हम एक जब क्लास क्रिएट करते हैं तब ब्रेस यूज़ करते हैं, जब वॉइड मेन क्रिएट करते हैं तब ब्रेस यूज़ करते हैं। मतलब ये बेसिकली समझाता है कि सपोज फॉर लूप के एग्जांपल से ही मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फॉर लूप के अंदर जो हम ब्रेस दे के कुछ कुछ लिखते हैं ना, मतलब वो समझाता है ये जो जो लाइंस लिखते हैं वही लाइंस लूप में चलेगा, उसके ब्रेस के अंदर का लाइन नहीं लूप में चलेगा, उसका बाहर उस लूप से कुछ लेना देना नहीं है। मतलब वो फॉर लूप का ऑपरेशन उस ब्रेस के अंदर का आ, मतलब वेरिएबल्स ही सिर्फ एग्जीक्यूट करेगा। वेरिएबल्स बोलो या बाकी जो भी काम बोलो, बाकी वो सिंटैक्स बोलो, लाइंस बोलो, वही सिर्फ लाइंस एग्जीक्यूट करेगा तुम्हारा लूप का काम, ठीक है। ब्रेसेस गया। और पंक्चुएशंस इसमें इंपॉर्टेंट है तुम्हारा, ये कॉमा इंपॉर्टेंट है। कॉमा हम कब देते हैं, जब सपोज एक एग्जांपल देते हैं, बहुत सारे इंस्टेंस में तो देते हैं, पर एक एग्जांपल से समझते हैं। कॉमा हम तब देते हैं सपोज हम दो वेरिएबल साइमल्टेनियसली इनिशियलाइज कर रहे हैं, ए इंट ए कॉमा बी, तब हम कॉमा देते हैं, ठीक है।
सेमीकोलन कब देते हैं? सेमीकोलन हम सपोज़ पकड़ो एक ऑपरेशन किए A equals to B plus C तब सेमीकोलन देते हैं। और सेमीकोलन हम तब भी देते हैं। सपोज़ एक वेरिएबल हमने डिक्लेयर किया इनिशियलाइजेशन में भूल गलत बोला, पर हम जब एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, पर इनिशियलाइज भी करते हैं, ठीक है, दोनों ही चलेगा, तब हम सेमीकोलन यूज़ करते हैं। ये क्वेश्चन मार्क हम यूज़ करते हैं टर्नरी ऑपरेटर में, ठीक है, टर्नरी में हम क्वेश्चन मार्क यूज़ करते हैं। टर्नरी भी हम समझेंगे। आई गेस टर्नरी तुम्हारा इस चैप्टर में है क्या? नहीं, टर्नरी तुम्हारा नेक्स्ट चैप्टर में है, ठीक है, तब हम टर्नरी बहुत अच्छे से समझेंगे, पर अभी के लिए समझ लो ये क्वेश्चन मार्क हम मेनली टर्नरी में यूज़ करते हैं, ठीक है।